जब आपसी सहमति तलाक की बात होती है, कई बार जब आपको मैंने प्रोसीजर समझाया था, बताया था, तो एक बात मैंने बताई थी कि छः महीने का समय लग जाता है। अगर मान लीजिए आपसी सहमति तलाक कोर्ट में फाइल कर दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद जो अगली डेट है, अगर मीडिएशन फर्स्ट हियरिंग में हो गई है और अगली तारीख जो छः महीने बाद की एक कोर्ट डेट है, अगर पति या पत्नी दोनों में से एक अगर उस डेट पे अपीयर ना हो तो, और अगर अपीयर नहीं होते और एक एप्लीकेशन जिसे हम लोग कहते हैं एग्जम्पशन ऑफ अपीयरेंस एप्लीकेशन, इसका मतलब ये होता है कि अगली तारीख में हम उपस्थित नहीं हो सकते, कोर्ट के सामने अपीयर नहीं हो सकते, इस वजह से हमको एग्जम्पशन दिया जाए, छूट दी जाए और अगली डेट में किसी और डेट पे अपीयर हो सके। ऐसा ही एक मामला आया इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने, जी हाँ, और ये केस था रूपा वर्सेस संतोष कुमार का case, A I R 2005 Allahabad, page number 172। अब ये रूपा वर्सेस संतोष कुमार के केस में आखिर हुआ क्या था? दोनों पति और पत्नी आपस में लड़ते हुए एक दूसरे के खिलाफ काफ़ी सारी पिटीशंस, काफ़ी सारी एप्लीकेशन, काफ़ी सारे कंप्लेंट प्रोसीजर शुरू किए हुए थे। आपस में लड़ते लड़ते एक थोड़ा समय जब निकला तो दोनों के बीच में सेटलमेंट हो गया, समझौता हो गया, और समझौते के बाद में उन्होंने mutual divorce के लिए कोर्ट में अप्रोच किया। जब mutual divorce की पिटीशन फाइल की गई तो एक कंसेंट टर्म बनती है, वो कंसेंट टर्म भी साथ में थी, लेकिन जो छः महीने बाद की एक डेट मिलती है, second date of hearing, second motion जो होता है, उस डेट पर वाइफ की क्योंकि तबीयत खराब थी इस वजह से वो आ नहीं सकी और अपने वकील के थ्रू उसने एक एप्लीकेशन डाली कोर्ट में, एग्जम्पशन ऑफ अपीयरेंस एप्लीकेशन, जिसके ऊपर हम इस पर्टिकुलर वीडियो में बात कर रहे हैं। तो जब exemption of appearance application court के सामने आई तो कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया, ये कहते हुए कि धारा तेरह B, section thirteen B Hindu marriage act 1955 का जो कानून है उसके तहत इस प्रकार का कोई प्रोविजन ही नहीं है कि हम आपको एग्जम्प्ट कर सकें, और इस हिसाब से उनका जो mutual divorce था वो खत्म कर दिया गया, मतलब दिया नहीं गया, mutual divorce नहीं दिया गया, पिटीशन रिजेक्ट हो गई। और साथ में जो वाइफ ने एप्लीकेशन दी थी एग्जम्पशन ऑफ अपीयरेंस की एप्लीकेशन, वो एप्लीकेशन भी कंसीडर कोर्ट ने नहीं की, क्योंकि मामला काफ़ी सुलझने उलझने के बाद में एक लंबा समय निकल गया था और दोनों के बीच में कंप्रोमाइज़ था। कोर्ट ने प्राइमा फेसा ये नहीं ध्यान दिया कि हो सकता है वास्तविक तौर पर उसकी तबीयत खराब हो, इस वजह से वो नहीं आ सकती, और केवल इस आधार पर उसकी पिटीशन रिजेक्ट कर देना तो जेन्युइन नहीं था। इसी बात को हाई कोर्ट इलाहाबाद ने कंसीडर किया, और जो मैं ए I R 2005 का केस बता रहा हूँ बहुत महत्वपूर्ण है, रूपा वर्सेस संतोष कुमार का केस। इसमें कोर्ट ने यही बताया कि ठीक है, कोई बात नहीं, अगर ये टेक्निकल एक डिफिकल्टी थी, कानून में ये प्रोविजन नहीं था कि एग्जम्पशन एप्लीकेशन आप अलाउ करो या नहीं करो या जो कुछ भी, उसके बावजूद क्योंकि कहीं पर भी एविडेंट नहीं था, कहीं पर भी ये सामने नहीं आया कि जो महिला है, जो पत्नी है, वो तलाक नहीं लेना चाहती, आपसी सहमति तलाक नहीं लेना चाहती। जब ये एविडेंट होगा या वो स्टेटमेंट दे दे या एफिडेविट दे दे, तब की एक दूसरी बात है, लेकिन इस केस में उसने कोई एफिडेविट नहीं दिया था। इस वजह से कोर्ट ने इसको अलाउ किया और बहुत शानदार बात कही। Technicalities cannot be allowed to prevail the substantial interest of justice and proceedings are made to achieve ultimate objective to uh, distress justice. न्याय देने के लिए ऐसा नहीं कि आप टेक्निकलिटीज़ को ध्यान में रखें और टेक्निकलिटीज़ के बेस पे न्याय की जगह अन्याय हो जाए। इसी बात को कोर्ट ने ध्यान रखा। हालांकि एग्जम्पशन का थर्टीन बी में कहीं पे कोई स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है, उसके बावजूद क्योंकि अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या था, अल्टीमेट गोल क्या था, दोनों को इस परेशानी का सोल्यूशन लेना था जो कि आपसी सहमति तलाक के थ्रू वो जा रहे थे, तो कोर्ट को ये एप्लीकेशन अलाउ करनी चाहिए थी। ये ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा और ये जब ए I R मतलब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा होगा केस, दो हज़ार पाँच में रजिस्टर्ड हुआ रूपा वर्सेस संतोष कुमार के नाम से। तो बहुत ही ज़रूरी है कि जब कभी भी आप सेकेंड डेट ऑफ मोशन में ना जाएं तो एटलीस्ट एक एप्लीकेशन ज़रूर डाल दें, जिस एप्लीकेशन को हम एग्जम्पशन एप्लीकेशन बोलते हैं, एग्जम्पशन ऑफ अपीयरेंस एप्लीकेशन बोलते हैं, कि भाई हो सकता है कि घर में किसी के कुछ कैजुअलिटी हो गई हो, किसी की डेथ हो गई हो, या आपको बहुत अर्जेंट किसी काम से बाहर जाना पड़ा हो, तो उस डेट पे आप खाली उस डेट को छोड़ दें। बेटर ये रहेगा कि आप कोर्ट के सामने अपने वकील के थ्रू या किसी और के माध्यम से एक एग्जम्पशन एप्लीकेशन ज़रूर डाल दें। तो ये थी बात एग्जम्पशन एप्लीकेशन आपसी सहमति तलाक के ऊपर। आपने शुरुआत की थी अशोक पांडे के साथ। अगर आप नए हैं तो आपको online legal advice subscribe करना है। कानून की जो जानकारी है वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती आप तक पहुंचती रहेगी। किसी पर्सनल परेशानी के लिए अगर आप करना चाहते हैं मुझे बात तो आप कर सकते हैं। जी हाँ, अपॉइंटमेंट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, जहां से आप डायरेक्ट डिटेल्स लेकर के अपॉइंटमेंट बुक करके मुझे कर सकते हैं बात। रखिए अपना ध्यान, मिलते हैं अगले वीडियो में।